समाधान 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 समाधान। समस्या से उभरना अगर चाहे इंसान, स्वयं के संग सर्व का वो दिल से करे सम्मान। कहता है ये समाधान समाधान समाधान। समस्या से उभरना अगर चाहे इंसान, स्वयं के संग सर्व का वो दिल से करे सम्मान। कहता है ये समाधान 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 समाधान। तनाव मन मुटाव की अगन से स्वयं तू संभल ले, है इसी में शान। दूरिया दरारे मिटाए मन से, जीवन बन जाएगा खुशियों की खान, खुशियों की खान। कहता है ये समाधान समाधान समाधान।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल मित्रों, स्वागत है आप सभी का समाधान कार्यक्रम में। मित्रों, दिल से एक प्रार्थना हमेशा निकलती रहती है कि हे ईश्वर, तो कीमती घड़ी सबको देना, लेकिन मुश्किल घड़ी किसी को भी ना देना, क्योंकि मुश्किल घड़ी में व्यक्ति बहुत परेशान हो जाता है, हैरान हो जाता है, उसे कुछ सूझता नहीं है। वैसे तो जब कुछ सूझता नहीं है तब परमात्मा पिता आपकी ही याद आती है, लेकिन फिर भी एक कामना रहती है कि हर एक का जीवन बहुत खुशहाल हो, शांति से परिपूर्ण हो, उसे जीवन में किसी भी प्रकार की तकलीफ ना हो। समाधान कार्यक्रम में मित्रों, आप जानते हैं कि लगातार हमारा यही प्रयास रहता है कि सारे संसार में सुख शांति की सरिता प्रवाहित हो। इसी प्रार्थना के साथ, इसी शुभकामना के साथ आज के समाधान की शुरुआत करते हैं। अभिनंदन करते हैं आदरणीय भ्राता जी का। भ्राता जी, बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन है।
Thank you.
भ्राता जी, आज हमारे पास पूरे देश के कोने-कोने से ही हमारे भाई बहनें पधारे हुए हैं, तो आज उनका भी अभिनंदन आपके साथ साथ मैं करना चाहूँगा।
बिल्कुल।
आप सभी का जो देश के कोने-कोने से पधारे हुए हैं, हमारे भाई बहनें, आप सभी का दिल से हार्दिक स्वागत है। आप एक बार अपने लिए जोरदार ताली बजा लें।
बहुत बहुत शुक्रिया, आप सब अपने अपने प्रश्न लेकर के यहाँ पधारे हुए हैं और साथ ही samadhan कार्यक्रम भी आप लगातार देखते होंगे, उससे लाभान्वित हुए होंगे। वैसे तो प्रतिदिन आपके प्रश्नों को मैं भ्राता जी के सामने रखता हूँ, लेकिन आज आप लोगों को अवसर प्राप्त हुआ है कि आप डायरेक्ट ही अपने प्रश्न भ्राता जी से कर सकते हैं। तो भ्राता जी, इससे पहले कि मैं हमारे दर्शक प्रश्न करें, आप हमारे दर्शकों के लिए क्या कहेंगे?
आप सभी को बहुत बहुत वेलकम है और हमारी शुभकामनाएँ हैं सभी के लिए कि आप सभी अपने जीवन को सुख, शांति, प्रेम और सफलता संपन्न आगे बढ़ाएँ और जो जीवन का लक्ष्य है उसको सहज, कम परिश्रम से अचीव करें। अब हम आपके क्वेश्चंस को भी वेलकम करते हैं और हमारा प्रयास रहेगा कि आप उस पर चलकर पूर्णतया samadhan की ओर चलें।
जी, तो मैं चाहूँगा कि हमारी जो सभी भाई बहनें हैं, पहला प्रश्न आप में से कौन पूछना चाहेगा? आज के samadhan कार्यक्रम का पहला प्रश्न।
नमस्ते, मेरा नाम गायत्री है और मैं नागपुर से आई हूँ। मेरा सवाल ये है कि स्टूडेंट्स में स्टेज फियर बहुत होता है, जिस वजह से वो आने वाली अपॉर्चुनिटीज़ को खो देते हैं, जिसके लिए हमें क्या करना चाहिए?
हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि उनमें स्टेज फियर तो बहुत होता है, पर बाहर स्टेज से बाहर बोलने की आदत बहुत होती है। तो अगर वो स्टेज फियर को समाप्त करना चाहते हैं तो वो ज़रा थोड़ा सा अपने बोल पर संयम करें और बाहर जो उनकी बोल की शक्ति नष्ट हो जाती है उसको थोड़ा सा कंट्रोल करेंगे। हमारी स्पिरिचुअलिटी में इसके लिए बहुत अच्छी चीज़ें सिखाई जाती हैं। स्वमान हम एक बहुत सुंदर चीज़ है अध्यात्म में जिसका अभ्यास करते हैं, जिससे हमारी सोई हुई शक्ति जागृत हो जाती हैं। तो ऐसे केसेज में कि प्राय सभी कोई होता है स्टूडेंट्स, क्योंकि वो कहीं स्पीच तो देते नहीं, तो अधिकतर को फियर रहता है, चाहे वो इंटरव्यू फेस करते हों, एग्ज़ाम के समय भी उनको बहुत फियर होता है। तो वो विशेष रूप से स्वमान का अभ्यास सवेरे ही किया करें और उसमें से एक स्वमान ये कि मैं महान आत्मा हूँ, दूसरा स्वमान अभ्यास करेंगे मैं विजयी आत्मा हूँ, तीसरा करेंगे मैं मास्टर ऑलमाइटी हूँ। ये तीनों स्वमान मिलकर अंदर के कॉन्फिडेंस को बहुत ज़्यादा जागृत करेंगे। कॉन्फिडेंस सभी के अंदर होता है, लेकिन वो ज़रा सुसुप्त अवस्था में रहता है, सोया रहता है। ये अभ्यास करके थोड़ा डेयर बढ़ाएंगे, बोल्डनेस को बढ़ाएंगे, अपने अंदर ये संकल्प करेंगे कि अगर मैं इंटरव्यू देने जा रहा हूँ तो मुझे सफलता मिलेगी ही, यदि मैं एग्ज़ाम देने जा रहा हूँ तो सफलता मेरी ही होगी। इसमें क्या होता है कि जब स्टूडेंट्स घबरा जाते हैं तो जो उन्होंने याद किया वो भूल जाता है। अगर वो इंटरव्यू दे रहा है तो पहले ही डरा हुआ है तो कुछ का कुछ जवाब देगा, और यदि वो एग्ज़ाम दे रहा है, पेपर सामने आया तो आगे की लाइन पीछे, पीछे की लाइन नीचे उसको दिखाई देने लगेगी और इससे सब कुछ गड़बड़ा जाएगा। इसलिए रोज सवेरे उठकर एक और अच्छा अभ्यास करना होगा। मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, निर्भय हूँ, and I will enjoy my exam, I will enjoy my interview. ऐसा एक सुंदर सा संकल्प अपने अंदर रख लेंगे तो कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ जाएगा और ये वाइब्रेशंस बहुत अच्छा काम करेंगे, उन्हें सफलता भी दिलाएंगे।
गायत्री, आपको तो डर नहीं लगता ना?
सर, ये मेरा पर्सनल सवाल था, मुझे भी डर लगता है।
जी जी, चलिए भ्राता जी ने जितने भी टिप्स दिए हैं उनका अच्छा से अभ्यास कीजिएगा और साथ ही जब स्टेज फियर पूरी तरह से दूर हो जाए तो हमें भी इन्फॉर्म कीजिएगा कि कितने दिन में आपका ये डर दूर हो गया। हमारी शुभकामना है कि आप बहुत धड़ल्ले से भाषण करें और किसी भी प्रकार का फियर आपके पास ना हो। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
Thank you.
अगला प्रश्न कौन पूछ रहा है?
मेरा नाम मुकेश है, मैं गुजरात से कोडीनार से आया हूँ। मेरा क्वेश्चन है, यूपीएससी, जीपीएससी, पीएसआई की एग्ज़ाम की तैयारी कैसे करें और उसका इंटरव्यू कैसे दी जाए, उसमें राजयोग क्या मदद कर सकता है?
सभी युवाओं की तरफ से ही प्रश्न है भ्राता जी।
राजयोग, हाँ हाँ, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और प्राय सभी स्टूडेंट्स को ये इच्छा रहती है कि जो भी वो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम दें उसमें बहुत अच्छे सफल हों, इंटरव्यू भी दें, सहज क्लियर हो जाए। हर विद्यार्थी यही चाहता है, उनके माँ-बाप भी यही कामना करते हैं। तो इसमें राजयोग बहुत ज़्यादा मदद करता है, क्योंकि राजयोग से मन शांत हो जाता है और जब मनुष्य का मन शांत हो जाता है तो उसकी बौद्धिक क्षमता बहुत बढ़ जाती है। मन और बुद्धि दोनों की एकाग्रता बढ़ने से एक बार ही यदि वो किसी चीज़ को पढ़ेंगे तो वो लंबे काल के लिए स्मरण हो जाएगी, मेमोरी में बिल्कुल प्रिंट हो जाएगी। उन्हें ऐसा नहीं लगेगा कि बार-बार पढ़ रहे हैं और भूल रहे हैं या एग्जाम के समय याद ही नहीं आ रहा है। एकाग्रता इतनी सुंदर हो जाएगी कि एक दो बार पढ़ने से ही कठिन से कठिन चीज़ें भी प्रिंट हो जाएंगी, क्योंकि जनरल नॉलेज में बहुत सारी चीज़ें याद करनी पड़ती हैं और वो संभव नहीं होता कि थोड़ी सी मेहनत से ज़्यादा याद हो जाए, मनुष्य भूलता रहता है। ठीक है, उसको दो चार बार तो रिवाइज करना ही चाहिए और अपनी मेमोरी में प्रिंट भी कर लेना चाहिए। लेकिन यदि आप एक चीज़ आपने पढ़ ली, मान लो इतिहास की कुछ चीज़ें आपने पढ़ ली, अब जस्ट ये अभ्यास करके कि मैं आत्मा हूँ यहाँ, एक एक चीज़ को रिवाइज करें। जैसे है कि भाई सिकंदर ने भारत पर आक्रमण कब किया था, बस जरा आत्मा समझ कर एक बार उसको याद करेंगे तो वो आपके सबकॉन्शियस माइंड में प्रिंट हो जाएगा। जब भी आप स्टडी प्रारंभ करें उससे पहले एक तीन मिनट राजयोग का अभ्यास कर लेंगे। और ये बहुत सुंदर एक प्रैक्टिस है राजयोग में कि मैं आत्मा स्वराज्य अधिकारी हूँ, अर्थात मैं अपनी मालिक हूँ, मन बुद्धि की मालिक हूँ, मैं इस देह की भी मालिक हूँ। और एक बहुत सुंदर विचार अपने को देंगे, जैसे my mind and intellect are my good friends, वो मेरे सामने खड़े हैं और उनको आप कह रहे हैं my mind be silent.
बुद्धि को कहेंगे, हे मेरी बुद्धि अब एकाग्र हो जाओ और जो कुछ भी मैं पढ़ूं तो उसको याद कर लेना और एग्जाम के समय उसको इमर्ज कर देना। रोज दो चार बार ये अभ्यास करेंगे। जब आप स्टडी शुरू करें एक मिनट ये अभ्यास कर लें तो आपको महसूस होगा कि आपका मन और आपकी बुद्धि आपकी बात मानने लगे हैं। They became your good friend, और इसका बहुत अच्छा परिणाम होगा। और तीसरी बात कि रोज़ सवेरे उठते ही, जैसे ही उठे, आप छः बजे उठें, पाँच बजे उठें, उठते ही दो बहुत सुंदर संकल्प करेंगे। मैं मास्टर ऑलमाइटी हूँ, सफलता मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है। सात बार करेंगे। सात बार मैं इसलिए कहता हूँ क्योंकि उस टाइम सबकॉन्शियस माइंड एक्टिव रहता है। सात बार करने से सबकॉन्शियस माइंड इसे पूरी तरह से अपने में समा लेगा, रिसीव कर लेगा। तो चाहे कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम आप दे रहे हैं या इंटरव्यू दे रहे हैं, ये अभ्यास करने से आपकी मेमोरी भी बहुत अच्छी तरह काम करेगी, याद आपको ज़्यादा रहेगा और कॉन्फिडेंस बहुत रहेगा। होता क्या है इन एग्ज़ाम्स में कि लंबे चौड़े पेपर, बहुत सारे क्वेश्चन, तो मनुष्य घबरा जाता है, पहले ये करूं, ये करूं, वो करूं, वो करूं। तो जब आप रोज़ सवेरे ये अभ्यास करेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, माइंड स्टेबल रहेगा और जब आपके सामने वो लंबे चौड़े पेपर्स आएंगे आप बड़े आनंद से उसको एंजॉय करते हुए फटाफट टिक करते चलेंगे और ये आपको सफलता की ओर ले चलेगा।
ठीक है मुकेश।
और उसका इंटरव्यू अच्छी रीति से कैसे पास कर जाएगी? वहाँ जाते ही घबरा जाते हैं, तो अच्छी रीति से कैसे पास करें, कोई घबराहट बिना?
हाँ, मैंने उसका उत्तर दे दिया कि रोज़ सवेरे उठकर ये दो अभ्यास आप करेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा और ये जो फियर एक अंदर में होता है वो समाप्त होता जाएगा, आप सफल होंगे।
मुकेश, आप राजयोग का अभ्यास करते हैं?
हाँ, करता हूँ।
जी जी जी। तो ये इस अभ्यास को जो भ्राता जी ने अभी भी बताए हैं आपको, इन अभ्यासों को अच्छे से अभ्यास में लाइएगा। हमारी बहुत सारी शुभकामना है कि आप अपने हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सफल हों, इंटरव्यू में भी सफल हों। भ्राता जी, क्या कोई नियरेस्ट ऐसा अनुभव आया है कि बच्चे बहुत सारे आपसे मिलते हैं, youth मिलते रहते हैं, जिन्होंने ऐसे ही जो डर के माहौल में हों, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम अपीयर किए हों, बिल्कुल सफल हो गए हों?
अभी एक का बहुत अच्छा अनुभव मेरे पास आया था। अनुभव क्या, वो स्वयं ही आया था और उसने मुझे बताया, अभी मैं ये तो उसे पूछा नहीं तुम कहाँ से हो, क्योंकि बहुत लोग मिलने आते हैं तो मैं प्राय ये पूछता नहीं हूँ। तो उसने मुझे बताया कि मैं ऐसे इंटरव्यू देने गया, बैज लगा के गया और मैंने उसको एक चीज़ बता दी थी कि तुम बिल्कुल डरना नहीं, हाँ या ना दो ही चीज़ होगी।
चाहे तुम सेलेक्ट हो जाओगे चाहे नहीं होगे, तुम मस्ती से जाना बिल्कुल। बैज लगा कर वो मस्ती से गया। जो इंटरव्यू लेने वाले बैठे थे उन्होंने उसका चेहरा देखा कि लड़का बड़ा चुस्त दुरुस्त लग रहा है, इसके चेहरे पर घबराहट जरा भी नहीं है, और कहा तुम योग अभ्यास करते हो क्या, meditation करते हो क्या? उन्होंने कहा यस सर। और कहा फिर पूरी चर्चा, राजयोग ज्ञान क्या है, brahmakumaris क्या है, और कहा जब ज्ञान की चर्चा होने लगे तो, तो मेरा कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ गया और मुझे फट से वहीं अपॉइंटमेंट लेटर मिल गया। तो बहुत अच्छा ये हुआ। कॉन्फिडेंस ऐसी चीज़ है, क्योंकि जो इंटरव्यू ले रहे हैं वो आपका फेस ज़्यादा देखते हैं, क्या आपके एक्सप्रेशंस हैं आपके चेहरे पर और किस तरह चुस्ती से आप उत्तर देते हैं, तो बहुत अच्छा रहता है।
जी जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया भ्राता जी। हाँ जी, अगला प्रश्न किस प्रदेश से आ रहा है?
अ, मैं धारा हूँ मुंबई से। अ, मेरा प्रश्न यह है कि हम जब ये ऑफिस में काम करते हैं तो ऐसे सुबह बहुत सारा काम एक साथ आ जाता है, तो पता रहता है कि काम हो जाएगा, बट काम एकदम से ज़्यादा आ जाता है तो वो हैंडल करना वो टाइम पे बहुत स्ट्रेसफुल हो जाता है। और फिर हम जैसे राजयोग में सीखते हैं कि बाबा जब याद हो तो सब चीज़ें आसान हो जाती है, पर इतना सारा काम देख के ना हम घबरा जाते हैं और फिर काम भी ठीक से नहीं हो पाता क्योंकि वही घबराहट में कि ख़त्म होगा कि नहीं, शाम तक ख़त्म होगा कि नहीं, उसमें फिर दोपहर का खाना भी चल मिस हो जाता है, तो वही सारी चीज़ें माने ठीक से नहीं हो पाती अच्छे से बैलेंस ये।
अब आप ऐसा करें कि काम आपसे घबराए, अपने को इतना पावरफुल बना दें। हर रोज आप काम करती हैं, कोई एक दिन तो करती नहीं है, ठीक है, बहुत सारी फाइलें रखी, बहुत सारा काम है, संकल्प करें I will enjoy my work and I will complete it before time. ये बहुत अच्छा संकल्प कर लें और एक दो मिनट meditation करें बहुत शांति से। कई लोग ऐसा सोचते हैं कि ज़्यादा काम है, meditation में भी पाँच मिनट क्यों लगाए जाएं, ऐसा भी सोच लेते हैं, लेकिन ये बहुत बड़ी मिस्टेक है। बहुत साइलेंटली तीन मिनट पाँच मिनट अपने मन को शांत करो, अच्छा चिंतन करो, ईश्वरीय शक्तियाँ रिसीव करो, उससे आपकी एफिशिएंसी बहुत बढ़ जाएगी। और बहुत धैर्यवत होकर, बहुत सरल चित्त होकर, जिसको इजी गोइंग नेचर कहते हैं, उसको साथ लेकर आप कार्य करो वन बाय वन, जल्दीबाजी में नहीं, तो आप पाएंगी कि आपका कार्य पहले ही पूर्ण हो गया है। और जब आपको ये अनुभव होने लगेगा तब आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। फिर सवेरे ही जो आप स्ट्रेसफुल हो जाती हैं काम देखकर, वो भी नहीं होगा और आप संपूर्ण रूप से अपने कार्य को भी एंजॉय करेंगी, टाइम को भी आराम से मैनेज कर पाएंगी। और इससे जो बहुत सारी शक्तियां नष्ट हो जाती हैं। देखिए, स्ट्रेस का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि ये मनुष्य को थका देता है, तो आपको थकान भी नहीं होगी, आप जैसी फ्रेश घर से आई थी वैसी फ्रेश वापस चली जाएंगी।
ठीक है धारा जी, इनका अभ्यास विशेष करके करें, आप फाइल आपसे घबराने लगे ऐसी हमारी कामना रहेगी।
थैंक यू भाई जी।
<laughs> जी, विशेष करके मैं धारा जी जानना चाहूँगा कि आप samadhan का कार्यक्रम देखती हैं?
हाँ, मैं देखती हूँ।
जी, कुछ विशेष यदि आपको लाभ प्राप्त हुआ हो तो हम जानना चाहेंगे कि क्या सीखा है अब तक samadhan कार्यक्रम देख करके आपने।
अ, माने हमेशा जो स्वमान, स्वमान होते हैं, जो हम सुबह, अ, सुबह उठ के जब बाबा को गुड मॉर्निंग कहते हैं और बताते हैं कि बाबा का वरदानी हाथ हमारे सर पे है, और, और जैसे भाई जी ने बोला ना, सुबह जैसे काम चालू होने से पहले अगर ऑफिस के डेस्क पे बैठ के वो अभ्यास करे कि बाबा का वरदानी हाथ सर पे है, तो वो दिन एकदम जल्दी जल्दी सब हो जाएगा और सब टाइम पे हो जाएगा। तो वो वाला जो स्वमान है जिसमें, जिसमें बाबा सर पे हाथ रख के कहते हैं कि मैं तुम, अ, तुम्हारे तुम में हम मेरी सारी शक्ति आए और बाबा का वरदानी हाथ सर पे है, तो उससे मुझे बहुत ही फ़ायदा हुआ है, बहुत ही ज़्यादा।
जी जी, चलिए बहुत सुंदर है, आप ऐसे ही लाभान्वित होते रहें और कार्यों को बहुत सरल करें, हमारी बहुत सारी शुभकामनाएँ हैं। जी, अगला प्रश्न कौन पूछ रहा है?
मेरा नाम शरद है, मैं नागपुर महाराष्ट्र से हूँ और आपका जो samadhan कार्यक्रम है मैं दो साल से देख रहा हूँ। तो मैं ड्रिंकिंग बहुत करता था, लेकिन आपके samadhan कार्यक्रम की वजह से मेरी ड्रिंकिंग का जो problem था वो दो साल से कंटिन्यू समाप्त हो चुका है।
अरे भाई तालियां बजाएं भाई इनके लिए, बहुत सुंदर, वेरी गुड, बहुत बहुत शुक्रिया।
तो इसके लिए मैं आपके samadhan कार्यक्रम के पूरी टीम को बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा। और अभी मेरा जो प्रश्न है, मैं कई सालों से बिजनेस करता हूँ, परंतु बिजनेस में सक्सेस नहीं हो रहा हूँ। तो उसकी वजह से जो पीछे घटा है और जो आगे के बारे में, उसके बारे में बहुत सोचता रहता हूँ, दोनों बा-, पीछे के बारे में और सामने के बारे में।
हम्म,
तो उसमें जो मेरा मेमोरी पावर जो है वो कम हो गया है। और दूसरी बात, तो उसकी वजह से घर वाले भी बहुत परेशान होते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि अब मैं कुछ करने वाला ही नहीं हूँ, क्योंकि प्रयास बार-बार करता हूँ लेकिन सक्सेस नहीं हो रहा हूँ।
बिल्कुल।
तो इसके बारे में आपके samadhan कार्यक्रम की वजह से, कार्यक्रम की ओर से मुझे क्या samadhan मिलेगा और इससे मुझे मुक्ति मिलेंगी या फिर ऐसा ही चलता रहेगा?
बिल्कुल, चलिए शराब से तो मुक्ति मिल गई है आपको।
जी।
भ्राता जी हमारे साथ है। भ्राता जी।
ऐसा बहुतों के साथ सुंदर अनुभव हो चुका है कि जो लोग कर्ज में डूबे थे और बिजनेस अच्छे नहीं चल रहे थे, कुछ अच्छी प्रैक्टिसेस करने के बाद, अ, सहज ही samadhan हो गया। उनके अनुभवों के आधार से ही मैं आप सबको भी कहूँगा, ये बात आपकी नहीं बहुतों की है। अ, देखिए, आप में शराब छोड़ने की विल पावर आ गई। आपको रियलाइज करना चाहिए कि मैं बहुत पावरफुल हूँ और इसे एक्सेप्ट कर लो। और इसके लिए वही संकल्प जो स्पिरिचुअलिटी में हम देते हैं, मैं मास्टर ऑलमाइटी हूँ। तो सवेरे उठते ही आप रोज कम से कम 21 टाइम चाहे लिखें चाहे याद करें, मैं मास्टर ऑलमाइटी हूँ, तो आपका कॉन्फिडेंस कभी भी लूज नहीं होगा, वो दिनों दिन बढ़ता जाएगा।
सवेरे उठते ही आपको कुछ संकल्प और करने हैं। पहले दस मिनट में ये सब काम कर लेना है ताकि आपका माइंड फुल्ली चार्ज हो जाए और उससे निकलने वाले वाइब्रेशंस आपके इस प्रोफेशन पर और आपकी समस्या पर पूरा प्रभाव डालने लगे। वो ये है कि सवेरे जैसे ही आप उठें, चाहे तो पहले ये लिख लें मैं मास्टर ऑलमाइटी हूँ, या पहले ये संकल्प कर लें मैं बहुत भाग्यवान हूँ क्योंकि इस जीवन में मुझे भगवान मिले। आँख खुलते ही उसको गुड मॉर्निंग करने का श्रेष्ठ भाग्य मिला, मैं बहुत बहुत भाग्यवान हूँ। और उसे हाथ ऊपर करके सच्चे मन से शुक्रिया देना कि हे शिव बाबा, तुमने मुझे सब कुछ दिया है, बारंबार शुक्रिया। सच्चे मन से दो तीन बार, मैं बहुत सुखी हूँ, मैं बहुत भाग्यवान हूँ, साथ में मैं बहुत धनवान हूँ, मैं कर्ज मुक्त हूँ, सफलता तो मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, अब मेरा बिजनेस फर्स्ट क्लास चलेगा, अब मुझे कदम कदम पर सफलता मिलेगी। अगर आपके पास दुकान है तो आप देखना, विजन बनाना कि आज मेरी दुकान पर लगातार ग्राहक आ रहे हैं, बहुत अच्छा बिजनेस आज चल रहा है। ये पहले दस मिनट में आप कर लेना, लेकिन एक योग भट्टी आपको अवश्य करनी है फॉर ट्वेंटी वन डेज, और इसको हम नाम देते हैं विघ्न विनाशक भट्टी। दो स्वमान पहले याद करेंगे पांच बार, मैं मास्टर ऑलमाइटी हूँ और विघ्न विनाशक हूँ। पांच बार याद करके एक घंटा बहुत अच्छी तरह से योग अभ्यास करेंगे। Same time every day for twenty one days. ये इक्कीस दिन की योग भट्टी होगी। और यदि आपका योग बहुत अच्छा होगा, एकाग्रता अच्छी होगी, तो जैसा बहुतों का अनुभव है, मुझे पूर्ण विश्वास है आपका बिजनेस अच्छा चलेगा, आप अच्छी कमाई करेंगे, कर्ज से मुक्त हो जाएंगे और जीवन में श्रेष्ठ भाग्य का सूर्य उदय हो जाएगा।
लेकिन भ्राता जी, मैं जैसे योग में बैठता हूँ तो एकाग्रता नहीं हो पाती है।
हाँ, इसमें आपको थोड़ी सी मेहनत करनी है। इसके लिए जैसे मैंने कहा, सवेरे अगर आप चार्ज कर लेंगे और स्वमान लिखेंगे और फिर ईश्वरीय महावाक्य सुनने जाएंगे, उसके बाद आप चाहे कर लें, जैसे ही मुरली पूर्ण होती है आठ से नौ कर लें तो आप काफ़ी फ्रेश रहेंगे। शुरू में यदि आपको कम कंसंट्रेशन भी हो तो आप उसे छोड़ना नहीं, और अच्छे अच्छे अभ्यास जो हम यहाँ रोज़ सिखाते हैं उनको करते हुए एकाग्रता भी अपनी बढ़ाना और कंटिन्यू करना इसको।
जैसे हम योग के लिए सवेरे चार बजे meditation के लिए बैठते हैं तो उस वक्त क्या होता है कि जो अपने साथ बिजनेस में घटा है उसके बारे में ज़्यादा विचार चलते हैं, तो क्या हम चलते फिरते योग कर सकते हैं या बैठकर?
हाँ, चलते फिरते सारा दिन आप योग करेंगे तो सवेरे वो विचार नहीं आएंगे। और जो मैंने बताया ना उठते ही पहले दस मिनट में वो करना, तो उससे भी आपको बहुत बल मिलेगा।
जी।
बहुत बहुत धन्यवाद भ्राता जी आपका।
भ्राता जी, एक चीज़ विशेष है, जैसे शरद के प्रश्न से ही रिलेटेड, मुझे लगता है पास्ट में जो चीज़ें हुई हैं बहुत ज़्यादा हावी हो जाती हैं वो चीज़ें, और इन spiritual प्रैक्टिसेस में भी कई लोगों से जब मेरी बात होती है तो मन नहीं लगता, जैसे इनका भी नहीं लग रहा है। कुछ एकदम सहज सी विधि हो सकती है या कितना समय लग सकता है इसे निकलने में?
देखिए, ये तो मनोवैज्ञानिक भी यही कहने लगे हैं आजकल कि व्यक्ति 70 टू 80 परसेंट पास्ट में रहने लगा है, उसके चिंतन में रहे या उसके इफेक्ट में रहे।
जी। हम्म,
कभी-कभी ऐसा होता है कि मनुष्य चिंतन नहीं कर रहा है, लेकिन उसका एक सटल इफेक्ट ऊपर छा गया है जो उसे खुश नहीं रहने देता, एकाग्र नहीं रहने देता, सुंदर विचार नहीं करने देता है। तो इसकी सिंपल विधि ये कर लेनी चाहिए कि जैसे ही आँख खुले, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ 108 बार लिखे। सोने से पहले मैं एक महान आत्मा हूँ 108 बार लिखे। और चलते फिरते सारा दिन कुछ ना कुछ अच्छे अभ्यास, चाहे स्वमान के चाहे सोल कॉन्शियसनेस के, करते रहने चाहिए।
हम्म,
इससे क्या होगा कि धीरे धीरे मन में छुपी हुई जो श्रेष्ठताएं हैं, जो देवत्व है, जो एक सुंदर फ्यूचर भी मनुष्य के सामने रहता है, वो जागृत होता जाएगा और पास्ट का इफेक्ट समाप्त होता जाएगा।
जी।
लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि ये सब प्रैक्टिस सिंसियरली छः मास अवश्य करनी चाहिए।
बिल्कुल, क्योंकि व्रत जी, अ, कल ही मेरे पास एक प्रश्न आया था, उन्होंने कहा कि मैं 3 माह से ये कर रहा हूँ, लेकिन अब मुझे करने की इच्छा नहीं हो रही है क्योंकि वैसा रिजल्ट दिखाई नहीं दे रहा है। इसलिए मेरा प्रश्न ये था कि कब तक ये किया जाए। आपने 6 मास कह दिया है, 6 मास में ज़रूर उन्हें ये रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा।
छः मास मिलेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया भ्राता जी, और शरद आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया जी। अगला प्रश्न कौन ले रहा है?
मेरा नाम एस एन ग्रोवर है, मेरे साथ मेरी वाइफ भी आई है, कमलेश ग्रोवर। तो सबसे पहले तो मैं samadhan प्रोग्राम को बहुत शुक्रिया देना चाहूँगा, क्योंकि यहाँ से मुझे एक चीज़ की बहुत अच्छी प्राप्ति हुई है। भ्राता जी ने एक चीज़ बताई थी, जब भी कभी शारीरिक दिक्कत होती है तो तीन बार हाथ को ऐसे रगड़ के मैं आत्मा मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, और जहाँ भी पेन होता है, जहाँ भी दिक्कत होती है, तो वहाँ पर आप एक मिनट के लिए रखें। तो जब भी मुझे दिक्कत होती है तो मैं ऐसा करता हूँ और मेरी समस्या तुरंत एक मिनट में ख़त्म हो जाती है।
वाह, क्या बात है भाई, तालियां ग्रोवर जी के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया ग्रोवर जी, आपकी दवाइयाँ तो छूट गई होंगी।
और जनरली परिवारों में मैंने देखा है कि एक समस्या आ रही है कि यंग जनरेशन और ओल्ड जनरेशन के थॉट्स, एक्टिविटीज़ और नेचर में बहुत ज़्यादा बड़ा गैप देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम्स भी आती हैं, डिफ़िकल्टीज़ भी होती हैं और कई बार तो कलह क्लेश तक भी पहुंच जाते हैं। उसके लिए आपसे कुछ solution की इच्छा रखते हैं।
बहुत अच्छा ये करंट problem है समाज की, क्योंकि पिछले दस सालों में ही एक बड़ा परिवर्तन हमारे समाज में आ गया है। दस पंद्रह साल में जब से इलेक्ट्रॉनिक्स का भारत में बहुत प्रचार हुआ और सबके हाथ में मोबाइल आ गए और फिर इंटरनेट आ गया, तो सारा संसार जुड़ गया और हमारी जो युवा पीढ़ी है वो अब क्योंकि हमारी प्राचीन कल्चर को नहीं जानती, वो केवल वर्तमान को देख रहे हैं कि दूसरे लोग कैसा पहन रहे हैं, दूसरे युवक वो कैसे चल रहे हैं, वो बाइक किस तरह तेज़ी से काट रहे हैं, चला रहे हैं, वो ये देखते हैं। उन्हें ये नहीं पता कि ये ज़माना पचास साल पहले बहुत सुंदर था या उससे और पचास साल पहले ये और सुंदर था। वो सोचते हैं हम सुंदरता की ओर बढ़ रहे हैं, विकास हमारा हो रहा है। तो एक बहुत बड़ा गैप, जिसको जनरेशन गैप कहते हैं, ये दोनों के बीच आ गया है। अब स्पिरिचुअलिटी इसका समाधान देती है, क्योंकि गैप तो है, और आजकल के युवकों पर वर्तमान समय का भी बहुत बुरा प्रभाव है, जिसे हम कलयुग का प्रभाव कहते हैं, क्योंकि चारों निगेटिव एनर्जी बहुत ज़्यादा फैली हुई है, वो उनको आती रहती है और उससे वो उसी तरह का सीख कर फिर अपनी राह चलते हैं। तो माँ बाप कहते हैं ये करो, वो कहते हैं हमें तो ये करना है। माँ बाप कहते हैं ऐसे कपड़े पहनो, वो कहेंगे नहीं हमें तो ये पहनते हैं। हम अपने फ्रेंड सर्किल में अकेले अकेले हो जाते हैं, उन्होंने ऐसा पहना होता है, हम ऐसा पहनेंगे, वो हमें किस दृष्टि से देखेंगे। विचारों का संपूर्ण रूप से परिवर्तन दोनों के बीच में आ गया है, इसमें कोई संदेह नहीं। लेकिन उनके विचारों को बदलने से पहले जो पेरेंट्स हैं, जो बड़े हैं, जो बुजुर्ग हैं, जिन्होंने पचास साल या चालीस साल का समय देखा है और समय को परिवर्तित होते हुए देखा है, अब उन्हें अपने में एक चेंज लानी पड़ेगी कि वो अपने बच्चों को हर जगह आदेश ही न दें, क्योंकि बच्चे हर जगह आदेश मानने को तैयार नहीं होंगे। आप दें उन्हें सेल्फ रेस्पेक्ट, स्वमान इसे हम कहते हैं। चलो बड़े छोटों को सम्मान न भी दें, देना चाहिए, क्योंकि अगर बच्चे बहुत होशियार हो गए हैं, अगर बच्चे हाईली एजुकेटेड हो गए हैं तो वो सम्मान के पात्र हैं। अगर वो बहुत बुद्धिमान हैं तो बड़ों को उन्हें निश्चित रूप से सम्मान देना चाहिए। स्वमान की दृष्टि से उन्हें देखना चाहिए। जैसे हम जिन्होंने ईश्वरीय ज्ञान लिया है, जिनको ये पता है कि हमारा सुप्रीम टीचर स्वयं भगवान है, हमने ये पूरा जीवन देखा, पचास साल देखा कि उसने हमें कैसे पढ़ाया, उसने हमारी भावनाओं को कैसे चेंज किया। पहले हमें स्वमान दिया। उसने ये नहीं कहा तुम बहुत बुरे हो, तुम बड़े पापी हो, तुम बड़े गंदे हो। उसने कहा तुम महान आत्माएं हो, तुम तो बहुत श्रेष्ठ हो, तुम में बहुत क्वालिटीज हैं। इससे हमारा स्वमान जग गया, और जब स्वमान जग गया तो उसकी बात सुनने के लिए हम तैयार हो गए। फिर उसने कहा क्रोध करना अच्छा नहीं है, हमने स्वीकार कर लिया। और अगर वो ऐसे ही हमें कहते तुम बड़े खराब हो, बहुत क्रोध करते हो, घर में बड़ी अशांति करते हो, तो हम कहते करेंगे हम तो, तुम क्या करोगे हमारा, हम तो करेंगे।
ये साइकोलॉजी हमें समझ लेनी चाहिए। ठीक राह पे लाना है तो स्वयं भी बहुत अच्छा स्वमान का अभ्यास करें, उनके विचारों को भी सुने, उनके विचारों को फाइनली कैंसिल न कर दें, सुने, उसमें आप कुछ करेक्शन दे सकते हैं और वो करेक्शन भी बहुत अच्छी भावनाओं से, ताकि उन्हें ऐसा न लगे कि आप उनकी बातों को रिजेक्ट कर रहे हैं। उनकी बातों को सम्मान देते हुए उन्हें अच्छी बात सिखाएंगे। तो जनरेशन गैप होते हुए भी, विचारों का बहुत बड़ा डिफरेंस होते हुए भी वो आपको सम्मान देंगे और आपकी आज्ञा का पालन करेंगे। और कहीं ना कहीं अगर वो गलत राह पे जा रहे हैं तो उन्हें रियलाइज होगा कि they are wrong. तो ये स्वमान की प्रैक्टिस, उन्हें आत्मिक दृष्टि से देखना, आदेश नहीं। आजकल आदेश का जमाना नहीं रहा, आदेश तो छोटे आपको देंगे, है या नहीं? वो आदेश देंगे, पापा सुधर जाओ, आप भी तो करते हो ये काम। क्योंकि आजकल की जो जनरेशन है वो हर चीज़ को बहुत सेंसिटिवली, बड़ी माइन्यूटली ऑब्जर्व कर रही है। इसलिए अगर आप में थोड़ी सी भी कमी है वो उन्होंने नोट कर ली है और समय आने पर वो आपको बताएंगे अच्छी तरह से। तो इसलिए स्पिरिचुअलिटी का अभ्यास किया जाए, स्वमान, आत्मिक दृष्टि, बहुत अच्छा उनके लिए प्यार, शुभ भावनाएं, तो वो अब बात भी सुनने लगेंगे और ये जो डिफरेंस है इसमें कहीं ना कहीं हारमोनी आ जाएगी।
Very very thanks.
Grover ji के साथ मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा भ्राता जी, जो मेल्स इसी से रिलेटेड आते हैं और शायद यहीं से शायद धारा जी ने भी ये बात रखी थी कि कई बार ऐसा होता है कि बच्चे गलत रास्ते पे जा रहे हैं, हम देख रहे हैं उन्होंने स्मोकिंग या ड्रिंकिंग करना शुरू कर दिया है या फ्रेंड सर्कल ठीक नहीं है, हमें बोलना भी है उन लोगों को और साथ ही आदेश भी नहीं देना है। तो यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं हम कि किस ढंग से उन्हें कहें, क्योंकि गलत उन्हें हम करते हुए देख भी नहीं सकते हैं और साथ ही बोला गया तो वो विस्फोट भी हो जाता है। तो यहाँ पे एक बैलेंस वाली स्थिति कैसे आए, यहाँ पे थोड़ी पेरेंट्स थोड़े से कंफ्यूज होते हैं कि कैसे हैंडल करें।
इसमें भगवान ने जो अपनी टीचिंग्स हमें दी हैं कि अगर तुम स्वमान में स्थित होकर, मैं आत्मा हूँ, मैं एक महान आत्मा हूँ और ये बच्चा भी आत्मा है, बहुत अच्छी आत्मा है, इस दृष्टि से उन्हें हम कुछ कहेंगे तो प्रभाव बहुत ज़्यादा होगा। इससे हमारे बोल में प्रभाव आ जाता है। हमारे बोल में यदि ईगो है, हमारे बोल में यदि क्रोध है, हमारे बोल में यदि प्रेशराइज करने की फीलिंग्स हैं, वो भी वाइब्रेशंस दूसरों को जाएंगे। उसे छोड़कर स्वमान, सोल कॉन्शियसनेस की प्रैक्टिस, और वो आत्माएं हैं।
ये दृष्टि रखते हुए यदि हम बोलते हैं तो बोल में प्रभाव आ जाता है। तब ज़्यादा बोलना नहीं पड़ेगा, थोड़ा बोलेंगे और बच्चे ज़्यादा समझेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया भ्राता जी। परिवार में समरसता हो, हमारी बहुत सारी ऐसी कामना रहती है। शुक्रिया ग्रोवर जी आपका भी। जी, अगला प्रश्न किस प्रदेश से आ रहा है हमारे पास?
मेरा नाम मोहन है, पर विशाखापट्टनम से आया है, आंध्र प्रदेश। youth ऐसे ख़राब हो रहा है, पंद्रह साल बीस साल का अंदर जो लड़का लोग है घर से निकालता है एक बाइक में, माता जी थोड़ा किताब लेकर आएंगे, दोस्त का पास जाएंगे, फिर रास्ता में मिलता है तीन चार बाइक करके, ऐसे खूब स्पीड में चलता है, अगर बताने से मानता नहीं है। ये ऐसे हाल चाल है। और एक्सीडेंट हो गया तो खुद कुछ वजह से फर्क नहीं पड़ेगा, रास्ते में जाने आने वाला को उनसे नुकसान ज़्यादा होता है इनसे। मतलब youth है ना, ये भी वो भी है, कपड़ा पहनने के दांचा से दूसरा को मन का बुद्धि बर्बाद हो रहा है।
मतलब कपड़े ठीक ठीक पहने।
हाँ।
अच्छा।
मेरा नाम अपराजिता, मैं बॉम्बे से हूँ। मेरा ये प्रश्न है कि आजकल के पेरेंट्स आजकल के पेरेंट्स प्रेशराइज़ करते हैं अपने बच्चों को एग्ज़ाम्स के टाइम कि चार घंटे लगातार पढ़ो, लेकिन ये साइंटिफिकली प्रूवन है कि 45 मिनट्स ही बच्चे कंसंट्रेशन के साथ, पूरे कंसंट्रेशन के साथ पढ़ सकते हैं। लेकिन इसका मतलब क्या समाधान आप देंगे?
जी लता जी, एक तो प्रश्न ये था कि भाई बच्चे नहीं सुन रहे हैं, दूसरे बच्चों के मन में भी बहुत सारे प्रश्न हैं कि पेरेंट्स खूब दबाव डालते हैं कि तुम बैठ के पढ़ते पढ़ते रहो।
हाँ हाँ हम्म, हम्म। मुझे एक कहानी याद आ गई, सच्ची घटना हमारे ही परिवार की है। हमारी भतीजी एमएससी कर रही थी फिजिक्स, तो उसकी मम्मी भी उसे बार बार कहती थी क्या तुम पढ़ती नहीं, टीवी देखती रहती है। आखिर वो भी झुंझला के कहती थी कि मम्मी एग्जाम मुझे देना या तुम्हें, मैं पढ़ लूँगी। वो ज़्यादा नहीं पढ़ती थी और जब रिजल्ट आया तो उसको गोल्ड मेडल मिला फिजिक्स में यूनिवर्सिटी में। तो देखिए ये ऐसी चीज़ है, जो बच्चे बहुत होशियार होते हैं उन्हें रात दिन पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। माँ बाप को भी ये बात समझ लेनी चाहिए कि सारा दिन पढ़ने से कुछ ज़्यादा नंबर आ जाएंगे बच्चों के, ये मान्यता गलत है। जैसा इसने कहा कि 45 मिनट्स, ये बिल्कुल सत्य है कि 45 मिनट्स तक हमारा ब्रेन बहुत एफिशिएंट है, बड़ा एक्टिव है। जो कुछ बच्चा पढ़ रहा है वो ब्रेन उसको ग्रहण कर रहा है। 45 मिनट के बाद ब्रेन भी थक जाता है, फिर जो कुछ पढ़ेगा उसे आधा ग्रहण करेगा, और अगर उसके बाद भी पढ़ रहे दो घंटे के बाद फिर वन फोर्थ ही ग्रहण करेगा। इसलिए एक बहुत सुंदर विधि है कि 45 मिनट के बाद अब सब कुछ रख दो, रिलैक्स, पाँच मिनट meditation कर लो, हो सके तो पाँच सात मिनट घूम फिर लो, फ्रेश करो अपने को, कुछ खा पी सकते हैं, और फिर पढ़ाई पढ़ो, फिर चलो एक घंटा पढ़ लो, फिर ऐसे ही अपने को फ्रेश करो, फिर ब्रेक दो, meditation करो और अपने को अच्छे संकल्प दो, मैं आत्मा स्वराज्य अधिकारी हूँ, भगवान मेरे साथ है, मेरे पास बहुत सुंदर बुद्धि है। फिर स्टडी करो। रात दिन पढ़ते रहने से कुछ ज़्यादा फायदे नहीं होते, इसलिए मैं सभी पेरेंट्स को भी कहूँगा अपने बच्चों को बुद्धिमान बनाएं, जिसको दूसरा शब्द हिंदी में देते हैं किताबी कीड़े नहीं, क्यों किताब लिए बैठे हैं। कई तो माँ बाप ऐसा कर देते हैं, चाय का थर्मस रख देते हैं पास में, खुद भी मम्मी बैठ जाती है, उसको नींद आ रही है, फिर एक लगाएगी, चाय पी और पढ़। इससे कभी मनुष्य को सफलता नहीं होती। मेरे पास ऐसा एक केस आया था, इसलिए मैं कह रहा हूँ। बच्ची इतना घबराई हुई थी, लड़की दसवीं क्लास की, तो मैंने जब बात की खुलकर तो पता चला कि मम्मी चाय लेके बैठ जाती है, उसको नींद आती है, एक मारती है, चाय पी फिर पढ़। अब बच्ची घबराई हुई, आप हैरान हो जाएंगे। मैंने उस माँ को कहा तुम बच्ची को मार देना चाहती हो या इसको पढ़ाना चाहती हो? ये गलत तरीके हैं। हर एक की अपनी अपनी कैपेबिलिटी है, सभी बच्चे कोई टॉप क्लास नहीं करेंगे। आप हर एक की बुद्धि को देखते हुए उनसे एक यथार्थ मेहनत करानी चाहिए और बच्चे खुद भी समझते हैं। हमेशा याद रखना चाहिए कि जहाँ प्रेशर है वहाँ विवेक शक्ति में पतन होता है। इसलिए बच्चों को थोड़ा खुला भी, उन्हें टीवी भी देखने दो, भले एग्जाम भी चल रहा है, पंद्रह मिनट देख लेने दो, फ्रेश होगा ब्रेन, रिगेन करने के लिए तैयार हो जाएगा। उन्हें वॉकिंग भी कराओ, थोड़ी बार घूम के आओ जाओ आधा घंटा, तो ब्रेन इतना अच्छा हो जाएगा कि जो चार घंटे में पढ़ के उन्हें याद करना है वो दो घंटे में पढ़ के वो याद कर लेंगे। इन चीज़ों का पेरेंट्स को भी बहुत ध्यान रखना चाहिए और अपने बच्चों का गुड फ्रेंड बन जाना चाहिए। उनकी हर चीज़ को समझते हुए, प्रेशर से नहीं, उनके इंटरेस्ट को जागृत करके उन्हें होशियार बना देना चाहिए।
जो पेरेंट्स है सुन रहे होंगे आज का प्रोग्राम तो ज़रूर आप आप पे प्रेशर नहीं डालेंगे और आपको आनंद से पढ़ने देंगे। लेकिन एक चीज़ आपसे पूछना चाहूँगा मैं विशेष, क्या केवल एग्ज़ाम के समय ही आप बैठ करके पढ़ती हैं या सारी साल आप आनंद पूर्वक पढ़ती हैं? क्या रहता है आपका शेड्यूल?
हाँ, मैं पूरे साल मतलब प- पढ़ती हूँ आनंदपूर्वक।
जी जी जी, चलिए यही कीजिएगा तो लास्ट में पेरेंट्स को दबाव डालने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। चलिए हमारी शुभकामनाएं।
हाँ, साथ में मैं एक चीज़ और जोड़ देना चाहूँगा फॉर पेरेंट्स, एग्ज़ाम के समय बच्चों को अच्छी नींद करा देनी चाहिए, कम से कम छः घंटे।
जी
ये नहीं कि तुम कम सो व पढ़ो, उससे उनकी मेमोरी पावर वीक हो जाती है और जब वो पेपर देखेंगे ना, बहुत कुछ जो याद किया वो भूल जाएगा। इसलिए बिल्कुल फ्रेश होकर वो एग्जामिनेशन हॉल में जाएं, ये भी पेरेंट्स को ध्यान रखना है।
जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया व्रता जी। जी, अगला प्रश्न कौन पूछ रहा है?
मैं पूर्णिमा ठक्कर बॉम्बे से हूँ। मेरा प्रश्न है, ये youth और पेरेंट्स के लिए कॉमन problem है। जैसे कि youth कोई भी कॉन्फ्रेंस में जाते हैं या मीट में जाते हैं तो उनको पहले ड्रिंक्स दिया जाता है। youth भी समझते हैं कि ड्रिंक्स अच्छी चीज़ नहीं है, फिर भी ये जो कस्टम गिरी है कि थोड़ा सा कर्टिसी के लिए लेना ही पड़ता है। तो एक समस्या ये है और दूसरी समस्या पेरेंट्स के लिए ये है कि समझो दो बच्चे हैं, एक बच्चा प्रोग्रेस में आगे हो जाता है और दूसरा थोड़ा पीछे रहने से पेरेंट्स कैसे हैंडल कर सक-, सकते हैं ये सिचुएशन। तो समाधान मुझे आपसे ही मिलना ज़रूरी है, क्योंकि ये प्रोग्राम में बड़े से बड़ी यानी अच्छी से अच्छी solution मिलती है। तो इसकी आप क्या सलाह देंगे?
जी जी।
हाँ, ये ड्रिंकिंग की और भी जो सारे व्यसनों की आदत युवकों में बढ़ती जा रही है, ये तो सचमुच उनके जीवन के लिए, हेल्थ के लिए, उनके भविष्य के लिए, कैरियर के लिए बहुत ही हानिकारक है। इस तरह मैं यहाँ से कहना चाहूँगा अपने सभी युवा भाई बहनों को कि इन चीज़ों से बचें, क्योंकि इनका ब्रेन पर बहुत बुरा असर पड़ता है। ये जो हमारी एक रस्म जैसी बन गई है ना पार्टियों में या भिन्न भिन्न जगह पर, ये बिल्कुल अच्छी नहीं है और जो समाज के निर्माता हैं उन्हें भी इस पर ध्यान देना चाहिए। यद्यपि युग बदल गया है और आधुनिक समय में ये सब फैशन बनता जा रहा है, इसके बिना लोग समझते हैं शायद हम पीछे हैं, हम बैकवर्ड हैं। इन सब बातों से ऊपर उठकर मैं कहूँगा कि युवक इन व्यसनों से पूरी तरह बचें। देखिए, हम लोग भी बहुत जगह जाते हैं, लोग ऐसी चीज़ें पेश करते हैं, हम हाथ जोड़ लेते हैं, नहीं भाई ये हमारा सब कुछ नहीं है। अपने को स्वयं सेफ करना है, ये नहीं कि सब गंदगी में जा रहे हैं तो हम भी गंदगी में जाएं, कुएं में लोग गिरते जा रहे हैं हम भी गिर जाएं, हम तो बचते हैं ना। जब हम देखते हैं इससे हमारा नुकसान हो रहा है। मैं सभी युवकों को याद दिलाना चाहूँगा, spiritual प्रैक्टिस है एक बहुत सुंदर। हम सभी देव कुल की आत्माएं हैं। भारत में विशेष रूप से देवी देवताओं का यहाँ साम्राज्य था, यहाँ देवी देवताओं का वास था। हम देव कुल के हैं, इसलिए ये व्यसन हमारी चीज़ें नहीं हैं। रोज सवेरे उठकर सभी युवक इनको याद किया करें, क्योंकि ये ऐसी समस्याएं बनती जा रही हैं विद्यार्थियों के बीच में।
जो सचमुच बड़ी घातक हो रही हैं, बहुत घातक। युवक इसके कारण सुसाइड कर लेते हैं, माँ बाप को बहुत परेशानी होती है, इसलिए युवक अब मैच्योर बने, उन राहों पर न चलें जिन पर उनके दूसरे साथी चल रहे हैं। अपने कैरियर को सुंदर बनाना, अपने भविष्य को ब्राइट बनाना, ये हर एक के अपने हाथ में है। रही बात किसी माँ बाप को दो बच्चे हैं, एक बहुत होशियार, एक बहुत प्रोग्रेसिव, दूसरा बहुत ढीला ढाला। स्पिरिचुअलिटी हमें ये कहती है कि सभी आत्माएं हैं, सबका पार्ट अलग-अलग है। कुछ परिवार ऐसे भी देखे जाते हैं, चार लड़के हैं, चारों ही बहुत योग्य हैं, बहुत होशियार हैं, चारों ही टॉप कर रहे हैं, लेकिन कहीं-कहीं ऐसा देखा जाता है दो बच्चे बहुत योग्य, दो थोड़े ढीले ढाले, दो की पढ़ाई में रुचि तो तीसरे चौथे की किसी की म्यूजिक में रुचि है, किसी की डांसिंग में रुचि है, किसी की सिंगिंग में रुचि है, तो कोई क्रिकेटियर बनना चाहता है। तो माँ बाप को इस चीज़ को समझते हुए जैसी जिसकी कैपेबिलिटी, जैसी जिसकी रुचि, उस अनुसार ही उनको उस फील्ड में आगे बढ़ाना चाहिए। ये नहीं मैं तो इंजीनियर हूँ, मेरे तो चारों बच्चे इंजीनियर ही बने, एक यदि म्यूजिशियन बनना चाहता है उसको बनने दे। एक ऐसे ही केस आया था, मैंने पूछा उस बच्ची से तुम क्या बनना चाहती हो? मैं बहुत अच्छी पेंटिंग करती हूँ, मुझे उसी में रुचि है। और ये मेरी मम्मी कहती है नहीं तुम्हें डॉक्टर बनना है, वो है तो वो भी अच्छा, पर मुझे पेंटिंग बहुत अच्छी लगती है। तो मैंने देखा वो एंजॉय करती है पेंटिंग को, तो उससे उसका भविष्य सुंदर होगा, क्योंकि जीवन उसको जीना है, माँ बाप केवल उसके सहायक हैं, सहयोगी हैं। तो इस तरह अपने बच्चों को अच्छी तरह देखकर परख कर जिस फील्ड में वो जाना चाहते हैं, जहाँ उनकी उन्नति होगी, उधर जाने में उनको सहयोग करना चाहिए।
Pratha, thank you.
भ्राता जी, इसमें जैसे मिसेस ठक्कर का प्रश्न था, इसमें एक चीज़ ऐड पूछना चाहूँगा मैं क्लियरिटी के लिए। जो बच्चा सफल नहीं हो पा रहा होता है ना, उसमें बहुत हीन भावना आने लगती है। बड़ा भाई मान लीजिए बहुत हर फील्ड में बहुत एक्टिव है, आगे है, ये हीन भावना से ग्रस्त होता चला जाता है। पेरेंट्स विशेष करके कैसे उसे उठा लें?
हाँ, पेरेंट्स को उसको उमंग उत्साह दिलाना चाहिए और विशेष रूप से निगेटिव बातें उसको बोलनी नहीं चाहिए। पेरेंट्स क्या करते हैं, कभी-कभी उसकी महिमा करेंगे, ये बच्चा बहुत अच्छा है, अरे तुम तो डल हो बिल्कुल, तुम कोई काम के नहीं, पता नहीं तुम क्या करोगे जीवन में, तुम तो हमारा नाम बदनाम कर दोगे, ये सब नहीं, तुम बहुत अच्छे हो। मैंने देखा एक को दो बच्चे थे, एक पढ़ने लिखने में बहुत होशियार, तो दूसरे को बिजनेस की ओर रुचि, उसके फादर का बिजनेस था, तो उन्होंने उसको सहयोग दिया कि हाँ तुम हमारा बिजनेस संभालना, तुम बहुत योग्य हो, तुम हमारा बिजनेस संभालोगे और बड़ा बच्चा ऑफिसर बनकर हमारा नाम रोशन करेगा। तो देखा दोनों आगे बढ़ गए। तो पेरेंट्स का यहाँ कर्तव्य है कि वो अपने बच्चों में हीन भावना ना आने दें, उनको उमंग दिलाएं, उनकी महिमा करें, उनको अप्रिशिएट करें और घर का माहौल भी ऐसा बना दें कि किसी के मन में भी इन भावना आए नहीं, सब अपने अपने फील्ड में एकदम आगे हैं, एंजॉय कर रहे हैं।
जी जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया भ्राता जी।
Thank you very much.
आशा करता हूँ विशेष रखकर आपके प्रश्न का उत्तर आपको मिल गया होगा।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ये शायद हर पेरेंट्स की सम, समस्याएं हैं।
जी
And on behalf of all the parents I thank you very much.
Ji ji, thank you very much यहाँ आने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया। जी, अगला प्रश्न कौन कर रहा है?
मैं मुंबई डोंबिवली से आई हूँ और वैजयंती रावत मेरा नाम है। मेरा क्वेश्चन है, जब भी हम योग लगाते हैं तो बाबा पे बहुत एकाग्रता नहीं होती है, व्यर्थ संकल्प बहुत ज़्यादा आते हैं, बीती ज़्यादा बीती बात ज़्यादा याद आती है, तो समाधान सुनते हैं बहुत अच्छा लगता है, फिर भी एकाग्रता नहीं होती है, तो उसके लिए थोड़ा आप।
पहले तो एकाग्रता न होने का एक छोटा सा कारण मैं सभी बहनों को विशेष रूप से कहना चाहूँगा, है तो सबके लिए, कि अपने अंदर व्यर्थ ज़्यादा न लाएं, व्यर्थ के लिए रुचि न रखें, नहीं तो क्या होता है बुद्धि में व्यर्थ बहुत भर जाता है। तो जब भी आप योग में बैठेंगे, मन को शांत करेंगे, वो व्यर्थ जागृत हो जाएगा और आपको कुछ भी नहीं करने देगा। इसलिए जिसको अच्छे योग का अनुभव करना है वो व्यर्थ से बचे। जब आप योग अभ्यास करें तो मैं एक छोटी सी विधि आपको बता रहा हूं और ये एक बहुत सुंदर सीक्रेट सभी योग अभ्यासी याद रखें कि हमारे मन में क्रिएटिव एनर्जी है। कभी-कभी योग अभ्यास करने वाले क्या करते हैं, योग में बैठे शांत, वो शांति पाँच सेकंड रहेगी बस, फिर मन इधर उधर भटक जाएगा। इसलिए योग में आप बैठो, विजुअलाइजेशन, आत्मा के स्वरूप को देखना और उस पे चिंतन करना प्रारंभ कर दो। तो क्योंकि मन में क्रिएटिव एनर्जी है, मन में थिंकिंग पावर है, पावर ऑफ चर्निंग है उसमें, तो मन से जैसे ही आप सुंदर विचार करने लगेंगे और सब विचार धीरे धीरे लोप होने लगेंगे। कैसे शुरू करें? मैं आत्मा शांत हूँ, अपने को विजुअलाइज करें, मुझसे शांति की किरणें फैल रही हैं। दस पंद्रह बीस सेकंड इसमें बिता दें, भले एक दो बार संकल्प रिपीट कर लें। फिर मैं आत्मा सुख स्वरूप हूँ, मैं बहुत सुखी हूँ। बाबा से बात करें, बाबा आपने मुझे बहुत सुख दिया, आपको बहुत बहुत शुक्रिया। तीसरा संकल्प कर लें, मैं आत्मा परम पवित्र हूँ। फिर आत्मा को देखें, मुझसे पवित्र किरणें फैल रही हैं, मैं बहुत पवित्र हूँ, मैं बहुत पवित्र हूँ। फिर आत्मा को देखें, मैं आत्मा बहुत शक्तिशाली हूँ, मास्टर ऑलमाइटी हूँ, मुझसे शक्तियों की किरणें निकल रही हैं, मैं बहुत शक्तिशाली हूँ। इस तरह शुरू करें।
संकल्प क्रिएट करें, तो हमारे ये सुंदर संकल्प व्यर्थ संकल्पों को समाप्त कर देंगे। और एक चीज़ विशेष मातृ शक्ति को मैं और कहना चाहूँगा, ज़्यादा नहीं तो 10-10 15-15 मिनट जो माताएं घरों में रहती हैं, 10 मिनट 3 बार योग अभ्यास में बैठें और इस तरह के चिंतन के साथ योग अभ्यास करें, तो इससे क्या होगा, एकाग्रता बढ़ेगी। और जब मन बुद्धि की एकाग्रता बढ़ती है तो एक विशेष तरह का आनंद मन को प्राप्त होता है जो हमें योग अभ्यास करने के लिए प्रेरित करेगा। टाइम नहीं भी होगा ना, हम टाइम निकाल के बैठेंगे क्योंकि वो आनंद हमें खींचने लगेगा। तो सुंदर संकल्प क्रिएट करें, व्यर्थ से बचे रहें और 3 बार अवश्य ऐसा बैठकर योग अभ्यास करेंगे तो बहुत सफलता होगी और व्यर्थ का प्रकोप नष्ट होता रहेगा।
Thank you भाई जी।
चलिए वैजयंती जी, हमारी शुभकामनाएं, आपका योग बहुत अच्छा हो, आपकी एकाग्रता बहुत अच्छी हो। तो समाचार ज़रूर भेजिएगा कि हाँ अब मेरा योग बहुत अच्छा होने लगा, ठीक है। और मुंबई से मिठाई भी भेज दीजिएगा हम लोगों के लिए।
ओके, ओके भाई जी, ओके ओके, thank you.
<laughs> बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जी, अगला प्रश्न कौन पूछने वाला है?
सर नमस्ते, मैं शिवार्चन त्रिपाठी सतना मध्य प्रदेश से आया हूँ। सर मैं आपका कार्यक्रम कई दिनों से देख रहा हूँ। सर मुझे ये कार्यक्रम बहुत पसंद है। सर आज जो क्वेश्चन पूछ रहा हूँ ये मेरा इंडिविजुअल क्वेश्चन नहीं है, ये youth की आवाज़। सर हम youth पढ़ाई में आजकल हर जगह कंपटीशन बढ़ रहा है, उसके लिए हमें ज़्यादा समय अपना पढ़ाई में देना चाहिए। पर आजकल जैसा आपने बताया कि हमें दस पंद्रह मिनट घूम लेना चाहिए पढ़ते समय, पढ़ लो, घूम लो, टीवी देख लो। लेकिन सर आजकल ये ट्रेंड चल चुका है, ये ट्रेडिशन चल चुका है सर हमसे ज़्यादातर समय कंप्यूटर, मोबाइल, टीवी, इंटरनेट पर देते हैं और अगर थोड़ा बहुत समय बचता है चलो दस पंद्रह मिनट पढ़ लो। सर इसके लिए आप क्या समझ, इसके लिए आप सर कुछ ऐसे हिंट्स, कुछ solution दीजिए सर जिसमें हमारा ज़्यादा टाइम फोकस पढ़ाई में हो।
बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इसके दूसरे भी नुकसान बहुत हो रहे हैं कि व्यक्ति सोशल लाइफ से दूर होता जा रहा है और उसको जो कुछ सीखना चाहिए था और बड़ी चीज़ जो जीवन के लिए बहुत ज़रूरी होती है उससे भी वो वंचित होता जा रहा है। और उसका ब्रेन पर बहुत बुरा इफेक्ट इस तरह भी आता है, जैसे बहुत सारे युवक बताते हैं कि टू मैनी इंफॉर्मेशंस मिलने से मन में कन्फ्यूजन बहुत होने लगता है, ये राइट है या ये राइट है। और अगली बात क्या है कि कंप्यूटर या लैपटॉप के साथ रहने से उसे बैड एनर्जी जो निकलती है वो ब्रेन पर एक बुरा प्रभाव भी डाल रही है। तो बहुत विद्यार्थियों को आजकल क्या हो रहा है कि पढ़ाई में रुचि खत्म होती जा रही है।
या पढ़ लिए एग्ज़ाम देने की इच्छा नहीं हो रही है, और भिन्न भिन्न तरफ उनका इंटरेस्ट बढ़ता जा रहा है, क्योंकि जो कुछ वो उन चीज़ों में देख रहे हैं, मोबाइल से या इंटरनेट से या टीवी से जो कुछ उन्हें मिल रहा है, उस अनुसार उनकी मेंटलिटी बनती जा रही है। इसलिए मैं अपने सभी युवकों को कहूँगा, अपने प्रश्न सबकी ओर से पूछा है कि एजुकेशन इज़ मोस्ट इम्पोर्टेंट, उससे ही किसी का भविष्य सुंदर होता है। इन चीज़ों में ठीक है, ये विज्ञान के वरदान भी हैं और इनसे हम बहुत कुछ अच्छी चीज़ें सीख सकते हैं, जान सकते हैं। नहीं तो आजकल जैसे नशा मुक्ति केंद्र खुले थे ना, इंटरनेट मुक्ति केंद्र भी खुलने प्रारंभ हो गए हैं, क्योंकि बच्चे युवक फिर वो गलत साइट पे चले जाते हैं और चरित्र उससे उनका नष्ट हो जाता है। इसलिए मैं सभी को ये संदेश देना चाहूँगा कि एक लिमिटेड टाइम इन सब के लिए दें और जो आपकी पढ़ाई है, जो कोर्स है, जो सब्जेक्ट आपने लिए हुए हैं, उसमें इंटरेस्ट क्रिएट करें, क्योंकि मनुष्य की जो एकाग्रता है वो एक ही तरफ होती है। एकाग्रता शब्द ही इसलिए बना है कि एक ही चीज़ की तरफ वो जाएगी। अगर लैपटॉप में किसी विशेष फील्ड में वो एकाग्रता चली गई तो दूसरी तरफ से वो एकाग्रता भंग होने लगेगी। इसलिए सभी युवक पहला ध्यान, पहला समय, पहला अपना संपूर्ण एनर्जी अपनी पढ़ाई पर दें।
रतन जी, एक चीज़ इसमें ये है कि जब व्यक्ति इसे यूज़ करना शुरू कर देता है ना, जहाँ तक मैंने ऑब्जर्व किया है youth को, आप इंटरनेट यूज़ करना शुरू करते हैं, आपको टाइम का पता नहीं चलता, आप फटाफट एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे चले जाएंगे। मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, फ़ोन कॉल्स हैं, एसएमएस हैं, तो इसमें समय बहुत जाता है। ये रुचि इसमें है, स्टडी में क्यों नहीं?
देखिए, मोबाइल करते करते तो लड़कियां गड्ढों में गिर गई और इतना सुनने में मस्त हो गई, बात करने में कि आगे सीवरेज का गड्ढा भी था, वो उन्होंने देखा ही नहीं, किसी का एक्सीडेंट हो गया। ये सब केस भी आजकल हो रहे हैं। इसलिए इसको व्यसन न बनने दें, अन्यथा इसका उन व्यसनों से भी बुरा प्रभाव जीवन पर पड़ता है। देखिए, उन व्यसनों से तो किसी का लीवर खराब होता है, किसी की किडनी डैमेज हो जाती है, किसी का और कुछ, पर इसका इफेक्ट तो मनुष्य के ब्रेन पर पड़ता है, उसकी नींद पर पड़ता है और फाइनली उसकी पूरी हेल्थ पर पड़ जाता है। और मैंने देखा ऐसे जो युवक हैं उनका जीवन बिल्कुल ख़राब हो जाता है। तीस पैंतीस साल की आयु तक जाते जाते विक्षिप्त अवस्था हो जाती है मन की, तो फिर वो न जीवन को एंजॉय कर सकते, न किसी प्रोफेशन को, और न फिर वो एक्चुअली इंटरनेट को भी वो फिर एंजॉय नहीं कर पाते हैं।
हम्म, तो क्या सजेस्ट करेंगे भ्राता जी, मैं इनकी तरफ से ही पूछ रहा हूँ कि यदि अपनी दिनचर्या में हमें इन्हें समय देना है, वक्त देना है, क्योंकि कई बार लगता है कि हम अप टू डेट रहें, समाज में क्या हो रहा है, क्या-क्या जानकारी, इन्फॉर्मेशन आदि भी हमें चाहिए होती हैं, कैसे हम इसे डिवाइड करें आपके विचार से?
देखिए, वो जानकारी ली जा सकती है और लेनी भी चाहिए, लेकिन उसके लिए इतना समय देने की ज़रूरत नहीं। इससे तो अच्छा है ये समय बचाकर थोड़ा meditation करें, ताकि इनर पावर बढ़े, will power बढ़े, बौद्धिक शक्ति बढ़े, बुद्धि डिवाइन हो।
और पढ़ाई लिखाई में बहुत हम अच्छे हो जाएं और सोशल लाइफ भी हमारी बहुत अच्छी हो जाए। तो मैं तो ये कहूँगा इस रुचि से थोड़ा हटकर और थोड़ी रुचि स्पिरिचुअलिटी की ओर दें। आज समाज में क्या हो गया, एक लहर ऐसी हो गई है कि लोगों ने स्पिरिचुअलिटी को बिल्कुल इग्नोर कर दिया है। इससे मटेरियलिज्म और उसमें ये इंटरनेट, मोबाइल, इन सब का फैशन बढ़ गया है और मनुष्य को पता नहीं कि इससे वो एक भयानक विनाश की ओर आगे बढ़ रहा है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया भ्राता जी। त्रिपाठी जी, क्लियर है आपको?
Yes sir.
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपके प्रश्न के लिए। जी, अगला प्रश्न।
नमस्ते, मेरा नाम गणेश है, गुजरात जामनगर से आया हूँ। मेरा क्वेश्चन है, आजकल जो बीमारी बढ़ रही है, मानसिक और शारीरिक बीमारी जैसे कि बीपी, शुगर, हार्ट पेशेंट, वो दवाई के बंदिश हो गए हैं, तो राजयोग के अभ्यास द्वारा हम क्या उस पर समाधान हो सकता है, दवाई और बीमारी से छूट सकते हैं?
बीमारियां सचमुच बहुत बढ़ रही हैं, चाहे मानसिक हों, शारीरिक हों। और एक चीज़ भ्राता जी, कई बार मैंने आपसे पूछा है कि अब दवाइयाँ भी काम नहीं कर रही हैं, तो ये एक बहुत बड़ा प्रश्न है राजयोग की भूमिका।
काम नहीं कर रहे हैं। कल कल मुझे ही दो अच्छे डॉक्टर मिले, दोनों वाइफ हस्बैंड थे। तो मैं उनको हंसी कर रहा था कि अब तो आपका प्रोफेशन बहुत ज़्यादा बढ़ता जाएगा। तो कहा देखिए 80% बीमारियां मानसिक इस पीड़ा के कारण उत्पन्न हो रही हैं।
जी जी।
तो कहने लगे अब तो आप लोगों की ज़रूरत होगी ज़्यादा, हम लोग मेडिसिन दे दे के तो थक चुके हैं। और ये भी सत्य है कि मेडिसिन ज़्यादा इफ़ेक्ट भी नहीं कर रही हैं। ये एक दूसरा पहलू आजकल डॉक्टर्स के सामने आ खड़ा हुआ है कि मेडिसिन का जो इफ़ेक्ट है वो बहुत कम हो गया, रेस्पॉन्स बॉडी बहुत कम कर रहा है। इसका कारण है, मैं बिल्कुल ओपनली बताना चाहता हूँ, देखिए ब्रह्मचर्य में ही वो शक्ति थी जिसके कारण मनुष्य सौ साल तक निरोग जिया करता था। हमारे शास्त्रों में है ये बात। अब क्योंकि पवित्रता बिल्कुल मनुष्य ने नष्ट कर दी तो उसके शरीर में शक्ति भी नहीं रही है, जिसको वाइटल फोर्स कहते हैं, जो रोगों को नष्ट करने की शक्ति होती है। इसलिए दवाइयाँ बहुत काम नहीं कर रही। इसलिए शिव बाबा ने आकर प्योरिटी फिर से एस्टेब्लिश कर दी, मन में भी ताकत आए, बुद्धि भी स्वच्छ हो। देखिए अगर हम अपने मन को प्रसन्न कर लें, अगर हम अपने मन को बहुत लाइट कर दें, तो अनेक बीमारियां ठीक हो जाती हैं। हमारे यहाँ कैड का प्रोग्राम चलता है। कैड का अर्थ होता है सिंपली हार्ट पेशेंट बहुत सारे आते हैं हमारे यहाँ, डॉक्टर हैं हार्ट स्पेशलिस्ट, वो योग अभ्यास से और जीवन में कुछ लाइफ स्टाइल चेंज करके, भोजन चेंज करके उनको ठीक करते हैं। मैंने भी देखा, मैं भी उसमें हूँ। तो आर्टरीज में ब्लॉकेज, तीन तीन आर्टरीज में ब्लॉकेज, और पाँच दिन यहाँ रहने के बाद ब्लॉकेज खुल गए। चेक करने वाले बाकायदे वहीं रहते हैं। तो क्या सीखा? लाइट रहना। जिम्मेदारियों ने दबाव बनाया हुआ था ब्रेन पर, दिमाग फ्रेश ही नहीं था कभी, ये बोझ वो बोझ, जैसे गठरियां रखी हुई थी सिर पे। हार्ट अटैक हो गए।
आर्टरी ब्लॉक हो गई। मन को प्रसन्न रखना, सत्यता के मार्ग पे चलना, पुण्य कर्म करना, इन सबसे विचार सुंदर होंगे, हम लाइट रहेंगे और अनेक बीमारियां ठीक हो जाएंगी। हार्ट में कुछ गड़बड़ हो भी गई है तो वो ऐसा प्रकोप नहीं बन जाएगा कि चल भी ना पाए, सीढ़ी भी ना चढ़ो, वो भी ना खाओ। तो कुछ ऐसा करना है कि डेली Rajyoga Meditation किया जाए, आत्मा से प्योर एनर्जी पूरे बॉडी को दी जाए, पानी चार्ज करके पिया जाए। और सवेरे हमारे यहाँ बहुत अच्छा meditation होता है, सवेरे उठकर बहुत अच्छा परमात्मा मिलन का अनुभव हो, ईश्वरीय महावाक्य सुने, तो सवेरे के तीन चार घंटे अपने को एनर्जेटिक कर दें। आत्मा ही शरीर का संचालन कर रही है मन बुद्धि के द्वारा। मन बुद्धि बहुत चार्ज हो गए तो बॉडी को आप ही चार्ज कर लेती है। हमारे पास अनुभव हैं बहुत सारे लोगों के जिन्होंने ज्ञान और योग की शिक्षा दी, मन प्रसन्न हुआ, बुद्धि हल्की हुई, टेंशन समाप्त हुई, जो बहुत सारी चिंताएं पाली हुई थी बिना मतलब की वो समाप्त हुई और गोलियां भी समाप्त हुई। बीस बीस गोली रोज खाते थे, अब गोली को गोली मार दी, बहुत खुश रहने लगे हैं। ये तरीका है स्वस्थ जीवन जीने का।
जी जी जी, शुक्रिया भ्राता जी। पटेल जी, आपको तो कोई तकलीफ नहीं है, बीमारियां तो नहीं है आपको?
नहीं नहीं।
चलिए, आपने सभी के लिए पूछा, ये बहुत अच्छी बात है। चलिए, बहुत अच्छा लगा आप सब यहाँ आए। भ्राता जी, पहले तो मैं अपने सभी दर्शकों का जो देश के कोने-कोने से आए हुए हैं, आज सचमुच बहुत अच्छा लग रहा है आप सबको यहाँ देख के। लग रहा है कि आप लोग यूं ही हमारे साथ जमे रहें और प्रश्नों का सिलसिला, उत्तर का सिलसिला चलता रहा, क्योंकि सचमुच ज्ञान का बहुत ज़्यादा वर्धन होता है इसमें। आप वहाँ भी बैठ के इसे देखते हैं, जब भी आपके मन में कोई भी प्रश्न हो और साथ ही जो अनुभव आते हैं आप हम तक अवश्य प्रेषित करते रहिएगा। आप यहाँ आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक बार चाहूँगा कि जोरदार अपने लिए तालियां जरूर बजाएं। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। और भ्राता जी, आपका भी बहुत बहुत दिल से शुक्रिया। आप हमेशा हम सबको प्रकाश देते हैं, हम सबको आनंदित करते हैं और सचमुच जीवन बहुत सरल होता जा रहा है samadhan के माध्यम से। आपका भी दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। मित्रों, आज हमारे साथ पूरा देश था और बहुत अच्छा लग रहा था। और samadhan परिवार तो अब देश में ही नहीं बल्कि समूचे विश्व में फैला हुआ है। विश्व के कोने-कोने से भाई बहनें हम तक अपने प्रश्न भी भेजते हैं, समस्या भी भेजते हैं और साथ ही अनुभव भी भेजते हैं। और मैं तो हमेशा ये कहता हूँ कि जैसी हमारी संस्कृति रही है वसुधैव कुटुंबकम की, कि सारी वसुधा हमारा परिवार है, तो सचमुच ये samadhan परिवार, Brahmakumaris परिवार पुनः सारे विश्व को एक सूत्र में पिरो रहा है। एक ही दिली कामना है, जैसे मैंने शुरुआत भी कही थी कि हे ईश्वर, सबको कीमती घड़ी जरूर देना, लेकिन कहीं भी कठिन घड़ी मत देना, ताकि जीवन बहुत ज़्यादा जटिल ना हो जाए। तो वास्तव में हमारी कामना ये रहती है कि आप मानसिक, शारीरिक हर प्रकार की तकलीफ़ों से मुक्त हों और जीवन में जितनी भी प्रकार की समस्याएं आ रही हैं उन सभी समस्याओं से भी आप सहज रूप से मुक्त होकर एक समाधान युक्त जीवन जिएं। आप सबसे भी हमारा अनुरोध रहेगा कि न केवल अपने प्रश्न और समस्याएं यहाँ तक पहुँचाएं, लेकिन खुद भी चल करके एक बार ज़रूर यहाँ आएँ। आपसे मिल करके हमें बेहद खुशी होगी। तो एक बार पुनः ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ कि आपका जीवन बहुत सुखद हो, सरल हो, आनंदमय हो। दीजिए इजाज़त अपने मित्र रुपेश को। अपना ध्यान रखिएगा। कल पुनः आपसे मुलाकात होगी। नमस्कार।
धैर्य और दृढ़ मनोबल से कर दे तू पल भर में मुश्किलें आसान। कथनी समकरनी के पावन जल से स्वर्ग बन जाएगा सारा ये जहान, सारा ये जहान। कहता है ये समाधान समाधान समाधान।